हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो भाइयों, हमारी सिटी में बहुत सालों से एक जहाज खड़ा हुआ है, उसके हर एक कंटेनर के अंदर बहुत बड़े बड़े टॉयज रखे हुए हैं। लेकिन कल रात को भाई किसी ने इस पूरे जहाज को बॉम्ब से उड़ा दिया और इस बॉम्ब की आवाज सच में इतनी ज्यादा तेज थी कि हमारी सिटी में जितने भी लोग सो रहे थे ना, वो सब लोग जाग चुके थे और सबको लगा कि भाई यानी इस जहाज के ऊपर जितने भी टॉयज थे ना वो जलकर राख हो चुके हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है भाई, उस जहाज के सभी टॉयज जिंदा हो चुके थे। अगर उनमें कुछ बचा था तो ओनली गुस्सा, ओनली गुस्सा ही था जो उन सभी टॉयज में बचा हुआ था। वो सभी लोगों को मारना चाहते थे। वैसे भाइयों, ये हमारी सिटी के ऊपर बहुत बड़ी मुसीबत आ चुकी है और उस जहाज में यानी हगी बगी था ना, वो भी उस जहाज से निकलकर भाग चुका था। दोस्तों, ये सभी टॉयज ऐसे ही जिंदा नहीं हो सकते। मेरे को लगता है कि इसके पीछे जरूर किसी ना किसी का हाथ है और हम लोग भाई वही पता लगाने के लिए जा रहे हैं। वैसे मैं आपको बता दूं भाई, कल रात को हमारी सिटी की सबसे पावरफुल लावा गॉड को भी उस शैतानी बिल्ले ने मारने की कोशिश की भाई। यानी कुछ टॉयज तो भाई बहुत ही खतरनाक यानी डेंजर वाले शैतान बन चुके हैं। चलो हम लोग पता लगा ही लेंगे कि ये सभी टॉय जिंदा कैसे हो गए। लेकिन उससे पहले भाई हमारे rope hero को कुछ ना कुछ खिला लेते हैं। अंकल जी जल्दी से कुछ ना कुछ खिला दो, बेचारा भूख से ही मरे जा रहा है, क्योंकि कल रात से हमारे rope hero ने कुछ भी नहीं खाया। लेकिन एक सेकंड भाई, ये हमेशा एक ही चीज क्यों देता है मेरे को? यानी बाकी लोगों को तो बर्गर वगैरह बहुत सारी चीजें खिलाता है, लेकिन हमेशा हमारे rope hero को पता नहीं ये एक ही चीज क्यों खिलाते हैं। दोस्तों, वो सभी टॉय जिंदा ऐसे ही नहीं हुए भाई, उन सब के अंदर काली शक्तियां घुस चुकी है और काली शक्तियां हमारी पहाड़ी पे रहने वाली शैतानी चुड़ैल कर सकती है भाई। मेरे को ऐसा लगता है कि शैतानी चुड़ैल ने उन सभी टॉयज को जिंदा कर दिया है। अभी मैं उसको नहीं छोड़ूंगा भाई, लेकिन उससे पहले भाई मैं और भी कुछ खाना चाहता हूँ। जल्दी से आइसक्रीम वाले भैया मेरे को कुछ तो खिलाओ भाई, कोल्ड ड्रिंक वगैरह निकालो निकालो भाई, तुम्हारे ठेले के अंदर बहुत सारी चीजें हैं। तो दोस्तों rope hero ने बहुत सारी चीजें खा ली है। अभी rope hero का पूरी तरीके से पेट भर चुका है और अभी हम लोग जा रहे हैं अपने मिशन पर, यानी उसकी पहाड़ी पे भाई, काली जादूगरनी की पहाड़ी पे। चलो दोस्तों चलते हैं। तो भाइयों हम लोग पहुंच चुके हैं काली जादूगरनी के पहाड़ी के पास में और यहाँ पे देखो भाई पुलिस वाले इन सभी टॉयज को रोकने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन एक सेकंड भाई, ये तो टॉयज थोड़ी है, ये तो ज़ॉम्बी है भाई। लगता है कि काली जादूगरनी ने यहाँ पे ज़ॉम्बी वायरस भी फैला दिया। अरे भाई तीन पुलिस वाले इतने सारे ज़ॉम्बी को कैसे रोक सकते हैं? मेरे को लगता है कि भाई इन्होंने यानी सभी पुलिस वालों को भी मार दिए। पुलिस वाले भैया आप लोग तो भागो, ये एक और पुलिस वाला मर गया, ये लोग तो भाग रहे, भागो भागो भाई भागो। अरे अच्छा, ये इस लड़के को बचाने के लिए यहाँ पे आए हैं। ये तो भाई इन सभी यानी सबको ज़ॉम्बी बना देंगे। मैं ये अपनी गन निकालता हूँ और इन सभी को मार देता हूँ, क्योंकि rope hero भाई इन सभी को रोक सकता है। ये लो भाई कंकाल बन गए ये लोग तो सबके सब। अभी पुलिस वाले एकदम रेस्ट के अंदर आ चुके हैं। चलो भाइयों मैं भागता हूँ यहाँ से, क्योंकि भाई काली जादूगरनी के वो है ना चमचे लोग आ चुके हैं, वो मेरे को मार डालेंगे। यानी मैं इनको मारूंगा ना जितने ये तो भाई उठ उठ के ऐसे ही आते जाएंगे। मैं जल्दी से ये कार उठाता हूँ और सबसे पहले यहाँ से भागता हूँ, क्योंकि मैं अकेला भाई नहीं लड़ पाऊंगा और मेरे पास में यानी धांसू हथियार भी तो नहीं है ना।
वही है भाई। चलो भाई rope hero बैठ चुका है और अभी हम लोग लाएंगे फौजियों का सबसे शक्तिशाली टैंक। और हाँ, हमारा rope hero अकेला नहीं है जो इन सबसे लड़ रहा है भाई, हमारे सिटी का super hero भी उन टॉयज से लड़ने की कोशिश कर रहा है, लेकिन क्या करे भाई, उन टॉयज की शक्ति हमारे super hero से भी बहुत ज्यादा है। ये देखो भाई, super hero भी अपनी जान बचा के भाग रहा है। अभी क्या ही करे भाई, वो लोग तो एकदम खूंखार शैतान बन चुके हैं। चलो भाई वो चलते ही फौजियों के पास में और उनका शक्तिशाली टैंक लेके आते हैं।
Three hours later.
तो भाइयों हम लोग आ चुके हैं मिलिट्री बेस पे और मिलिट्री बेस के बाहर इतने सारे फौजी लोग कैसे घूम रहे हैं और इन सब के हाथों में देखो भाई चाकू वगैरह है और किसी यानी किन किन के हाथों में तो भाई बंदूक भी है। मेरे को ऐसा लगता है कि भाई rope hero जैसे ही अंदर जाएगा ये सब लोग rope hero को फाड़ डालेंगे। ये देखो भाई इसके हाथ में तो ए के फोर्टी सेवन गन भी है। अभी इनको पता नहीं है कि भाई हमारी सिटी के अंदर टॉयज आ चुके हैं और वो लोग भाई जिंदा हो चुके हैं। मेरे को ऐसा ही लग रहा है इनको बताकर भी कोई फायदा नहीं होने वाला है। वैसे मैं जैसे ही अंदर जाऊंगा ये सारे के सारे फौजी मेरे को मारने के लिए हमारे पीछे पीछे आ जाएंगे। वैसे मैं भागता हूँ, जल्दी से भाग rope hero, पद्दी लगा के भाग भाई। अरे उसके ऊपर क्यों जा रहा है तू? अभी मेरे को ढूंढना पड़ेगा इनका टैंक, वो शक्तिशाली टैंक कहाँ पे छुपा के रखा है भाई इन लोगों ने। जल्दी से भाग भाई, चारों तरफ से गोलियां पड़ रही है, मैं किधर जाऊँ? अरे भाई पागल हो क्या तुम सब लोग, मेरे को मारे ही जा रहे हो। रुक जा रुक जा, मेरे को दिख चुका है मिलिट्री, यानी इनका टैंक दिख चुका है और मैं जल्दी से जाकर उसको उठा लेता हूँ। और फिर तो देखो भाई मेरा कमाल, फिर तो ये लोग मेरा यानी कुछ भी नहीं कर पाएंगे। लेकिन एक सेकंड भाई, इस तरफ क्या है, पावर है क्या? लग तो ऐसा ही रहा है। चलो दोस्तों हम लोग इस टैंक के अंदर जल्दी से बैठ जाते हैं। ये भाई ये लोग तो डांस कर रहे हैं। अच्छा ये लोग डांस नहीं कर रहे भाई, ये लोग तो बॉम्ब फेंक रहे हैं मेरे ऊपर। मैं यानी पागल हो चुका हूँ भाई सच में। भाई मैं किधर लेके जा रहा हूँ इसको, मेरे को इस तरफ भी जाना है ना। अरे बाहर निकलने का रास्ता किधर गया भाई, मैं तो खो चुका हूँ यार इन इतनी ज़्यादा भूल भुलैया के अंदर। चलो भाई, ओह शिट, मैंने एक फौजी को मार डाला भाई, जो कि मैं नहीं चाहता कि मैं किसी फौजी को मारूं, लेकिन ये लोग भाई समझते ही नहीं है। ये लोग तो बस मेरे सामने आए ही जा रहे। बस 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 हम लोग निकलने वाले हैं, लेकिन भाई ये रास्ता इतना ज़्यादा टेढ़ा मेढ़ा कैसे हो चुका है। मैं तो सच में भाई इस बार तो मेरे को चक्कर आने लग गए हैं। चलो भाई अभी चक्कर वक्कर छोड़ो, मेरे को इसको लेके जाना पड़ेगा ताकि हम लोग पूरी सिटी को बचा सके। अभी कोई आएगा क्या मेरे पीछे? नहीं नहीं कोई नहीं आ रहा है, हम लोग यार आसानी से इसको लेके जा सकते हैं। चलो दोस्तों हम लोग रोड पे आ चुके हैं और अब ये टैंक हमारा हुआ। फौजी लोग तुम कुछ भी कर लो भाई, अब तुम लोग यार ये टैंक हमसे नहीं छीन सकते। अब ये कौन आया भाई, ये गाड़ी लेके सीधा मेरे पे ठोक रहा है, लेकिन मेरा तो कुछ बिगड़ेगा नहीं। लेकिन दोस्तों हमें जाना किस तरफ है भाई, भी मैप के अंदर तो देखा ही नहीं। पहाड़ी किधर है भाई, वो पहाड़ी हाँ यही होनी चाहिए, ये ग्रीन वाली है ना, यही पहाड़ी है भाई। Let's go भाई, अपने टैंक को उठाते हैं और सीधा चलते हैं उस ग्रीन पहाड़ी पे। तो दोस्तों हम लोग पहुंच चुके हैं ग्रीन पहाड़ी पे और अभी इस टैंक को मैं लेके जाने वाला हूं उस शैतानी चुड़ैल के महल में भाई। तब तक आप लोग जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो। मेरे को पता है आप लोगों ने अभी तक भी इस वीडियो को लाइक नहीं किया, इसलिए जल्दी से लाइक कर दो भाई। और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर दो ताकि rope hero की वीडियो सबसे पहले आपके पास में आए।
अरे rope hero भाई यार इस टैंक को नहीं ले जा पा रहा है क्योंकि ये टैंक काफ़ी ज़्यादा भारी है और ऊपर से इस शैतानी चुड़ैल की चमचे भाई लगातार गोलियों के वार कर रहे, लेकिन कुछ भी हो जाए मैं इसको लेके जाके रहूंगा। दोस्तों हम लोग सबसे पहले मारेंगे इस शैतानी चुड़ैल को, उसके बाद में इसके द्वारा बनाए गए उन सभी टॉयज को भी खत्म कर देंगे। लेकिन एक सेकंड भाई, सबसे पहले हम लोग इसको नीचे उतारेंगे, इस शक्तिशाली टैंक को। अरे भाई ये लोग तो मेरे ऊपर गोलियों की वार ही किए जा रहे, रुको तो सही भाई, सब्र करो थोड़ी देर, तुम्हारी भी चटनी बनने वाली है। ये लो भाई, अभी कौन बोलेगा मेरे सामने? ये भाई ये कंकाल बन चुका है इन दोनों का। और अभी बारी है उस शैतानी चुड़ैल की, मैं जल्दी से इसको सीधा कर लेता हूँ। और अभी गई भाई, रेडी हो जा शैतानी चुड़ैल। अरे उसके तो कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा है, ये कैसा चीज़ है भाई, वो तो अपनी यानी शक्ति बढ़ाने के अंदर ही लीन हो चुकी है। ओह अब मेरे को लगता है कि इसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ चुका है, लेकिन गुस्सा आ चुका है तो मैं क्या करूँ भाई, तू मरेगी। अरे हमारा टैंक किधर गया? मैं तो यानी टैंक से मारने के लिए आया था और टैंक ही गायब हो चुका है। अरे rope hero भाई जितनी तेज हो सके उतनी तेज भाग ले, क्योंकि शैतानी चुड़ैल अब तुझे नहीं छोड़ेगी। वो बहुत ज़्यादा गुस्से के अंदर आ चुकी है, लेकिन हम लोग बाहर भी तो नहीं जा सकते ना, क्योंकि इसने भाई चारों तरफ ये पता नहीं क्या बना लिया, एकदम गुब्बारे की तरह, और हम लोग यहाँ से बाहर नहीं निकल पाएंगे। बेचारा rope hero भाई ये देखो कहाँ पे चढ़ चुका है, आसमान में जाएगा क्या अभी? लेकिन हम लोग भाई उसके जाल के अंदर बहुत बुरी तरीके से फंस चुके हैं। rope hero तेरे को लड़ना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से बचकर जाना इम्पॉसिबल है। या तो उससे लड़ो या फिर खुद की जान दे दो। वैसे हम लोग भाई लड़ेंगे। वैसे मैं नीचे कैसे उतरूं भाई, अभी rope hero नीचे कैसे उतरेगा वो तो मेरे को नहीं पता। हाँ अब ठीक है, अभी हम लोग नीचे उतर चुके हैं और अभी जाएंगे सीधे उसके पास में। तू तो गई शैतानी चुड़ैल, अभी हम लोग आ रहे हैं तेरे पास में, जरा बच के रहना, मेरे पास में बहुत ही घातक वाली गन है, यानी टैंक की जितनी पावरफुल तो नहीं है, लेकिन तू मरेगी भाई, rope hero के हाथों ही मरोगी। दोस्तों आप लोग क्या लगता है, क्या rope hero इस शैतानी चुड़ैल को हरा पाएगा? वैसे मेरे को नहीं लगता भाई, क्योंकि इसने तो भाई जमीन तक को तोड़ डाला। इसके पास में तो काफी शक्ति है भाई, जो कि हमारे पास में यानी नहीं है। अभी rope hero को यानी super hero भी बचाने के लिए नहीं आ सकता, क्योंकि इसके अंदर भाई यानी कोई ना तो आ सकता है और ना कोई बाहर जा सकता है। इसने ऐसा ही कुछ भाई ये शील्ड बनाई हुई है। चलो भाई अभी इसका खेल खत्म करते हैं, तू नहीं बचेगी भाई मेरे हाथों से। इसके पास में तलवार भी है और इसके साथी लोग भी भाई मेरे को काफ़ी ज़्यादा परेशान कर चुके हैं। अरे भाई मेरे पास में पैसा ख़त्म हो जाएगा, ये दूसरी गन भी मैं ले लिया हूँ, लेकिन इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, यानी फ़र्क तो पड़ रहा है लेकिन इतना ज़्यादा नहीं पड़ रहा है। मैं जल्दी से जाता हूँ और अपनी हेल्थ वगैरह लेता हूँ। चलो दोस्तों मैं हेल्थ तो ले चुका हूँ, लेकिन ये मरती क्यों नहीं है भाई? ये कब मरेगी मेरे को नहीं पता। इसके पास में इतनी पावर आई तो आई कहाँ से? ये इसने भाई वो टॉयज भी जिंदा किए था ना, अभी ये क्या कर रही है? ओ मर गई क्या?
मरी नहीं है भाई, ये तो rope hero के अंदर से उसकी आत्मा भी छीन रही है, लेकिन मैं इसकी आत्मा छीनने नहीं दे सकता। ये भाई rope hero को हमें बचाना पड़ेगा। जल्दी जल्दी मैं टेप करता हूँ। rope hero तू यानी नहीं मर सकता। ये देखो भाई rope hero की आत्मा निकाल रही है और फिर ये किसी टॉयज के अंदर डाल देगी rope hero की आत्मा भी। फिर rope hero भी किसी टॉयज यानी टॉयज के अंदर चला जाएगा और फिर वो लोगों को मारेगा। लेकिन हम लोग ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने देंगे दादा। चलो दोस्तों जल्दी से मैं टेप करता हूँ। लेकिन rope hero को बचाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। rope hero भी बहुत कोशिश कर रहा है, लेकिन क्या ये उसको छोड़ेगी? अरे भाई छोड़ दे, छोड़ दिया भाई इसने तो। चलो दोस्तों इसकी यानी ये वाली पावर कुछ भी काम में नहीं आई, अभी ये मरने वाली है दोस्तों, ये तड़प रही है भाई जीने के लिए, लेकिन हम इसको नहीं छोड़ेंगे क्योंकि इसने हमारी सिटी में बहुत कुछ किया है ना। ज़ॉम्बी वायरस फैलाया, कार्टून्स को यानी उन टॉयज को जिंदा कर लिया। ये पूरी की पूरी शक्तियाँ rope hero के ऊपर आजमा रही है, लेकिन कुछ नहीं कर पा रही है। चलो दोस्तों अब ये मरने वाली है, इसका खेल खत्म हो चुका है और हम, हम लोग यानी जीत चुके हैं भाई, विक्ट्री हासिल कर ली हमने। जल्दी से पैसा भी कलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि इसमें भाई मेरा बहुत सारा पैसा खर्च हुआ है। और आप लोगों को क्या लगता है दोस्तों, यानी rope hero उन टॉयज को भी हरा पाएगा कि नहीं हरा पाएगा? अगर हरा पाएगा तो जल्दी से लिखो भाई यस, अगर नहीं हरा पाएगा तो नो लिख दो भाई कमेंट्स में जल्दी से। तो मिलते हैं किसी धमाकेदार वीडियो में इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।